राजधानी दिली में प्रदूशन का इस्तर अभी भी गंभी श्रेणी में कई लाकों में बना हुआ है दिली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राये ने कहा कि आने वाले एक दो दिन इस्तिती ऐसे ही रहेगी इसके बाद इस्तिती में परिवर्तन होगा दिली में ग्रैप 3 के नियम लागू है वहें ब्युजेपी ने सरकार पर सवाल ठाते हुए कहा कि दिली वासियों को भगवान की भरो से छोड़ रखा है राधानी दिली में लोग जहरीले हवा में सांस लेने पर मजबूर हैं दिली के कई लागों में QI 400 को पार कर गया है गंबीर शड़ी में पहुंचा QI लोगों की परहिशानी बढ़ा रहा है केंदरे प्रदूशन नियंतन बोर्ट के मताविश दिली के लग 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 लाखों में QI 400 के पार है जैसे कि राधानी दिली के अलेपूर में द्वारका में पंजावी बाग, नहरू नगर, द्वारका सेक्टर आठ में 400 के पार दरज किया गया पटबरगंज में 398 अशोग विहार का 386, सोनिय विहार का 402 और जहागीरपुरी का 434 सो दर्ज हुआ ऐसे में पर्यावर मंतरी गोपाल रहे ने कहा कि अभी एक दो दिन तक इस्थती ऐसी ही रहेगी, इसके बाद लोगों को रहात मिली शुरू हो जाएगी ग्रैप 4 के नियम में छोटा सा बदलाव किया गया है, जैसा कि पहले से सबको सूचना है कि दिल्ली में एक नॉमबर से, दिल्ली में तो CNG की बस चलती है, इलेक्टरिक बस चलती है, लिकिन बाहर से जो बसें आती है, वो BS3, BS4 की पलूसन फैलाने वाली रिजल से चलने व लागू होता है, उस समय उन बस्यों को भी प्रतिवंदित रखा जाएगा. जो बनी है, उस में अभी दो तिन दिनों बाद, उस में सुधार की इस्थितियां जो हैं बंद रही हैं, ऐसे परिस्थिती में अभी निड़ा यही लिए आ गया है कि दिल्ली में जो ग्रेप 3 के नियम है, उनको जारी अभी रखा जाएगा, जब तक इस में सुधार और न पतिवन्द है, कई लोग ये गारियां सड़क पर लेकर आ रहे हैं और उनका चलान हो रहा है, और फिर वो कह रहे हैं जी हमें तो पता चलाता है कि सब हट गया है, तो मेरा निवेदन है कि आइसका ध्यान रखें, और हमें उमीद है कि इसमें और जो पिहर प्यूर काटेग दिनिश पृताप ने कहा कि दिली वासियों को केजिवाल सरकार ने भगवान बरोसे छोड़ दिया है, ये बिहर धहरानी की बात है कि हर साल दिली प्रदूशों की बार जेल दिये, लेकिन आमानी पार्टी की सरकार आज तक इससे लेकर कोई विउपाय करपानी में नाकाम ह दिली के परियावरमनती, दिली के मुखमंतरी ने दिली को भगवान के भरोसे पर छोड़ रखा है, कि भगवान जो करेंगे अच्छा करेंगे, और ये लोग एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से सरकार चलाते हैं, एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से दिली से प्रदू बढ़िया, जिया सब्साथ करें दिल्य में प्रदूर्सा उनके विपरीथ हैं आला कि अनुमान लगा जा रहा है कि अगले दो से तीन दिन में इस्थती में सुधार होगा जिससे दली वासियों के जहरेली भावा से रहात मिल पाएगी कोटर टीवी के लिए देवेश कुमार के साथ पिने शर्मा की रिपोर्ट